Hello students, welcome to my YouTube channel. पिछली वीडियो में हमने देखा था ये ई टू तक। आज हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे कि कौन सा प्रूफ नहीं है, कौन किसे हम प्रूफ के थ्रू कंसीडर प्रूफ कंसीडर नहीं कर सकते हैं, ठीक है ना, प्रूफ एक्सेप्ट नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक स्टूडेंट ने प्रूफ सबमिट किया है, A intersection B A subset of A, तो any two set A and B, तो ए सेट बी सेट उन्होंने एक एग्जांपल ले लिया है, देन यहाँ पर ए इंटरसेक्शन बी दिखा दिया है and A intersection B which is यहाँ पर जो है subset of B A which is not true, क्योंकि यहाँ पर देखिए एक एग्जाम्पल के थ्रू ट्रू नहीं हम दिखा सकते हैं, ठीक है ना। एक स्टेटमेंट का प्रूफ हम एग्जाम्पल के थ्रू नहीं दिखा सकते हैं, स्टेटमेंट को फॉल्स बोल सकते हैं एग्जाम्पल के थ्रू, अगर वो एग्जाम्पल सेटिस्फाई नहीं कर रहा है उस स्टेटमेंट को, पर उसे उसका प्रूफ हम नहीं दिखा सकते हैं। अगली भी इसी तरीके से है, f of x equals to three x by x minus two, ये वन वन है, तो वन वन हमने पहले ही प्रूफ कर दिया है, ठीक है ना। तो पहले ही जो प्रूफ कर चुके हैं उसे हम एक्सेप्ट नहीं करेंगे प्रूफ के थ्रू। तो ई थ्री क्या बोल रहा है, check whether or not the following proof is acceptable. Statement दिया हुआ है, if T is a set containing an infinite set S then S not equals to T. Proof क्या दिया हुआ है, S is an infinite set, T is a set containing S, therefore for all T belongs to capital T there exist S belongs to capital S such that S not equals to T, hence S not equals to T. तो यहाँ पर देयरफॉर करके जो दिया हुआ है हमें, for all T belongs to capital T there exist S belongs to capital S such that S not equals to T, इसका तो कोई मीनिंग नहीं बन रहा है, है ना, तो इसीलिए हम इसे कंसिडर नहीं कर सकते हैं प्रूफ के through. Prove that the statement f maps R to R f of x equals to three x minus five is onto. तो ऑन टू करने के लिए हमें y equals to f of x यहाँ पर लेट करना होगा और x को y के थ्रू हम अगर लिख सकते हैं, ठीक है ना, x इक्वल्स टू वाई का टर्म के थ्रू कुछ लिख सकते हैं तो उसे हम आ, कहेंगे कि वो फंक्शन ऑन टू है। इन टू ऑन टू हमने पहले ही किया है बहुत, तो यहाँ पर कोई कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए। थ्री एक्स माइनस फाइव, अगर कन्फ्यूजन हो रहा है तो B M T C one three one की फर्स्ट वाली कुछ वीडियोस, फंक्शन की वीडियोस जाकर प्लीज देख लीजिएगा। तो three x equals to y plus five and x equals to y plus five by three. तो x को हम यहाँ पर देखिए y के थ्रू प्रेजेंट कर सकते हैं, इसीलिए हम बोलेंगे कि ये फंक्शन जो है ये वन टू फंक्शन है। डिफरेंट मेथड ऑफ प्रूफ, तो प्रूफ का तीन मेथड दिया हुआ है, एक डायरेक्ट मेथड, एक इनडायरेक्ट मेथड और एक जो है उसका जो कॉन्वर्स इज नॉट ट्रू करके हम दिखाएंगे, ठीक है ना। उसका कॉन्वर्स लेंगे, उसे नॉट ट्रू बोलेंगे, देयरफॉर द थ्योरम जो गिवन है उसे ट्रू बोलेंगे। डायरेक्ट मेथड क्या है, direct method of P implies Q is a logical valid argument that begins with the assumption that P is true, then is one or more step for P imply Q one, Q one imply Q two, ऐसे करके क्यू एन इम्प्लाई क्यू। बहुत सारे स्टेप्स हो सकते हैं, हम डायरेक्ट भी बोल सकते हैं पी इम्प्लाई क्यू, ठीक है ना। We conclude that Q is true, ठीक है ना। उसके बाद हम बोल सकते हैं कि uh, यहाँ पर क्यू इज ट्रू, तो P imply Q, P is true हम मान लेंगे। उसके बाद हमें दिखाना होगा कि क्यू इज ट्रू। एक एग्जाम्पल के थ्रू ये समझने की कोशिश करते हैं। Example two, give a direct proof of statement the product of two odd integers is odd. तो पहले ही हम टू ऑड इंटीजर्स मान लेंगे, तो लेट करेंगे two odd integers x and y. तो ये जो है ये x एंड वाई जो है ऑड इंटीजर्स है, हमें क्या प्रूव करना होगा, x y, x into y ये ऑड है, ठीक है ना। तो ऑड हम कैसे लिखेंगे, x equals to two m plus one, m belongs to z and y equals to two n plus one, जहां पर n belongs to z। तो x इंटू वाई करेंगे तो two m plus one into two n plus one करेंगे, two m plus one into two n plus one. तो इसे हम इस तरीके से लिख सकते हैं two into two m n plus m n plus n and plus one, तो two into something plus one, ठीक है ना। तो दिस इज ऑड, तो हम यहाँ पर बोल सकते हैं कि एक्स वाई इज ऑड। देखिए प्रूफ हो गया, ठीक है ना। तो पी को हमने ट्रू मान लिया है, उसके बाद क्यू किया है, क्यू को ट्रू बताया है, दिखाया है हमने, है ना। Example three, give a direct uh, proof of the theorem uh, x plus y less or equals to x uh, mod x plus mod y। तो यहाँ पर तीन कंडीशन बन सकता है। कंडीशन क्या क्या है, uh, यहाँ पर x एंड y के एक जीरो uh, हो सकता है, uh, दोनों ही पॉजिटिव और दोनों ही नेगेटिव हो सकता है, और एक हो सकता है एक पॉजिटिव एक नेगेटिव हो सकता है, ठीक है ना। तो पहले x को हम जीरो मान लेंगे, ये केस वन में है, तो x को हम अगर जीरो मानेंगे तो मॉड y, तो mod x plus mod y ये हो, हो जाएगा, ठीक है ना। Mod x equals to zero तो क्या आ जाएगा मॉड y, तो यहाँ पर mod x equals to zero, ये जीरो प्लस मॉड y हम लिख सकते हैं, तो mod x plus mod y इस तरीके से कर सकते हैं। सेम तरीके से हम y इक्वल्स टू जीरो करके भी कर सकते हैं, ठीक है ना। उसके बाद आ रहा है केस नंबर टू, अगर दोनों ही नेगेटिव हो जाए, उसके बाद अगर दोनों ही पॉजिटिव हो जाए, पहले हम दोनों ही पॉजिटिव देख लेते हैं, दोनों ही अगर पॉजिटिव हो जाते हैं तो mod x equals to x, mod y equals to y, तो mod of x plus y this is equals to x plus y, तो x को हम मॉड x लिख सकते हैं, x equals to mod x यहाँ पर लिखा है, प्लस मॉड y लिख सकते हैं, तो इसीलिए हो गया इसका प्रूफ। सेम तरीके से इसे भी हम प्रूफ कर लेंगे, माइनस एक्स माइनस वाई, यहाँ पर minus of x y this is equals to minus x minus y, तो माइनस एक्स को हम लिख सकते हैं mod of x and plus minus y को लिख सकते हैं मॉड ऑफ वाई, हो गया ये ये भी प्रूफ। उसके बाद केस नंबर थ्री देखिए, यहाँ पर एक्स अगर यहाँ पर लेस देन जीरो हो जाए और वाई ग्रेटर देन जीरो हो जाए, तब x equals to minus x and mod y equals to y, ठीक है ना। तो एक्स प्लस वाई ये ग्रेटर देन जीरो आ जाएगा।
जब आएगा, है ना। यहाँ पर दोनों कंडीशन बन रहा है, अगर ग्रेटर जीरो हो जाए अगर लेस जीरो हो जाए, है ना। तो x plus y this is equals to mod of x plus y this is equals to x plus y which is less than minus x plus y, ठीक है ना। ये यहाँ पर माइनस एक्स हो रहा है तो कहीं पर भी हमें माइनस एक्स लाना है, तो इसीलिए एक्स और यहाँ पर माइनस एक्स ले लिया है which is not equal which is less, यहाँ पर प्लस एक्स जो है वो लेस देन है यहाँ पर माइनस एक्स, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये इक्वल्स टू क्या आ जाएगा, mod x plus mod y, तो therefore mod of x plus y which is less than mod x plus mod y, ठीक है ना। और इसे अगर हम x plus y less than zero मान लेते हैं तब क्या आ जाएगा, माइनस का आ जाएगा, सेम तरीके से कर लेंगे और फिर x को पॉजिटिव और y को नेगेटिव करके सेम तरीके से ये प्रूफ करना होगा। बहुत ही इजी है, ठीक है ना, समझ लेंगे तो इजी ही लगेगा। Give a direct proof of the statement for any two set, तो ये हमने प्रूफ किया है, है ना। E five question number one, E five question number one यहाँ पर क्या बोल रहा है कि A intersection B, A intersection B इसका whole complement which is equals to which is equals to A complement and union B complement, ठीक है ना, यही था ना। तो यहाँ पर इक्वल दिखाने के लिए हमें क्या दिखाना होगा कि ये इसका सबसेट है और ये इसका सबसेट है, ठीक है ना, दोनों दिखाना होगा। पहले ही हम क्या दिखाएंगे, इसका सबसेट है ये, तो लेट करेंगे हम x belongs to A intersection B whole complement, ठीक है ना। Therefore x belongs to x यहाँ पर belongs to does not belongs to A intersection B, तो x does not belongs to क्या आ जाएगा a, और इंटरसेक्शन का एंड है तो x यहाँ पर b, देयरफॉर यहाँ पर हम लिख सकते हैं या और या फिर इक्वल क्या देंगे हम, इक्वल देंगे क्योंकि uh, नहीं sorry belongs to does not belongs to है तो इसलिए इम्प्लाई लिखेंगे और और लिखेंगे, तो x does not belongs to A and x does not belongs to B, that imply क्या आ जाएगा, x belongs to x belongs to क्या आ जाएगा, सॉरी uh, यहाँ पर ए इंटरसेक्शन बी और ये देखिए x x does not belongs to A और और आ जाएगा यहाँ पर और और तो x belongs to A complement और x belongs to B complement, तो therefore x belongs to A complement और B complement, therefore x belongs to A, यहाँ पर क्या आ जाएगा union B A complement और A A complement union B complement, ठीक है ना, हो गया। उसके बाद ये हम लेंगे A complement union B complement और उसको दिखाएंगे ए इंटरसेक्शन बी complement. तो let x belongs to A complement union B complement, then x belongs to यहाँ पर ए complement और x belongs to B complement, that imply x belongs to A, x does not belongs to A and x does not belongs to B, ठीक है ना, that imply x does not belongs to A and B.
ठीक है ना। That imply x does not belongs to A and है तो intersection B, that imply x does not, sorry x belongs to A intersection B whole complement, ठीक है ना, A intersection B whole complement. तो हो गया, दोनों हम प्रूफ कर दिया है। यहाँ पर, यहाँ पर एक लाइन लिखना था कि देयरफॉर, देयरफॉर यहाँ पर A intersection B whole complement is a subset of A complement union B complement. उसके बाद यहाँ पर हम लिखेंगे therefore A, A A complement union B complement is subset of A intersection B complement. तो देयरफॉर हम लिख सकते हैं देयरफॉर यहाँ पर A intersection B complement which is equals to A complement union B complement, ठीक है ना। तो इसी तरीके से इसका प्रूफ करना होगा। तो f of x, f maps R to R, f of x equals to minus x by two, ठीक है ना। तो f of x equals to क्या आ जाएगा, माइनस एक्स बाई टू। तो यहाँ पर zero to zero to three ये कैलकुलस का यूनिट सिक्स देख सकते हैं, मैंने इसका वीडियो अपलोड कर दिया है, आप लोग चाहे तो B M T C one three one की प्लेलिस्ट जाकर देख सकते हैं, मैंने यूनिट सिक्स का वीडियो अपलोड कर दिया है, आप लोग जाकर देख लीजिएगा, ठीक है ना। तो x इक्वल्स टू क्या, f of x equals to minus x two, यहाँ पर क्या है जीरो टू थ्री, तो zero to three, zero and three के बीच में हम देखेंगे कि इसका जो वैल्यू है ये क्या हो रहा है। जीरो में क्या आ जाएगा यहाँ पर जीरो, और फिर वन में क्या आ जाएगा, यहाँ पर वन में क्या आ जाएगा माइनस हाफ, एंड यहाँ पर टू में क्या आ जाएगा माइनस वन, और थ्री में क्या आ जाएगा माइनस वन पॉइंट फाइव, या फिर three by two, three by two लिख ले, लिख रहे हैं, है ना, आसानी होगी समझने में। देखिए यहाँ से यहाँ तक वैल्यू क्या हो रहा है, घटती जा रही है, है ना, माइनस में ज़्यादा यहाँ पर इधर आ रहा है, तो ये क्या है इंक्रीज, सॉरी डिक्रीजिंग है, ठीक है ना। तो मोनोटोनिक है ना, इंक्रीजिंग हो या फिर डिक्रीजिंग हो, वो मोनोटोनिक है। तो मोनोटोनिकली इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग अगर नहीं पता है तो आप लोग please B M T C one three one के वीडियो देख लीजिए, वहाँ पर सभी मैंने एकदम क्लियर करके आप लोगों को बता दिया है, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये क्या है मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग है, तो इसीलिए ये फंक्शन क्या है मोनोटोनिक है, ये हम बोल सकते हैं, ठीक है ना। तो ये इसका प्रूफ हो गया। उसके बाद इनडायरेक्ट मेथड हम अगले वीडियो में देखेंगे। आज के वीडियो में इतना ही। Thank you students, thanks for watching.